बड़ी से बड़ी चुनोती को अपने बलबूते पर पार किया जा सकता है बेशक शासन प्रशासन पीछे हट जाए तो भी मनजल पाना कठे नहीं रहता। कुछ ऐसी ही सोच के साथ सांबा के जत्वाल में स्थित खेल स्टेटियम की दशास सुधारने में लगी हुई है यूवाओं के टोली। और स्टेटियम को समतल कराने का काम करवाया जा रहा है। और दावे की है कि हम आपको बहतर एक ग्राउंड अपलब्द करवाएंगे और इस ग्राउंड की जितनी भी मेंटेंस है वो सही करके आपको ग्राउंड दिया जाएगा। और ये बादे और दावे सरा सरा खोकले नजर आ रहे हैं और जब हमने ये बात जुबाओं से बात की तो उन्होंने क्या कहा देखिए हमारी ये रिपोर्ट। जैसे कि आप देखोगे कि सामबा से गगबाल में एक जतवाल गाउं है जो राजनेतिक तोर पे भी काफी बढ़ा है क्यों कि जहां पर काफी गर हैं नेता पर किसी बार आते यणगाभट लगता हैं और इसी करोंड में लगता है कि व्युर्ण को इतने शर्म नहीं याती ह इधन टेंट मतलगाना जागर इतनी सी आप में थोड़ी सी मतलब बंदे में उती है ना शहरम जाहा है आओ इधन मतलगाना फिर आओ जी ग्राउंड है हमारे सेकंड इवेंट है और सेकंड इवेंट जो हम एक साल बाद करवा रहे हैं जो पिछला इवेंट था उसमें हमारा जो हमारे गाहों के लोग थे हम सभी का योगदान था फाइनेंशली और डूरिंग दा इवेंट हमारे सरकार की तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव यां थे उनसे काफी प्रामिस भी किये गे थे लेकिन आज एक साल होने को आया ऐसा कुछ प्रामिस डिलिवर नहीं हुआ ह तो इस जस्ट काइंड आफ रिमाइंडर टू दम की अगर आप वादा किया है अचली वादा करने की जुरूरत नहीं आपको इवेंचली डिलिवर करना चाहिए क्यांकि उसी के लिए हम आपको चुनते हैं तो बस एक उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीस तोड़ा देखिये ब लेकिन उसकी जो प्रोड़क्टिविटी है वो ना के बराबर है वो कुछ भी नहीं लगा यहां पर पैसा उसका कोई वी जो जो तना एक ही पैसा डालो और उसके बाद जो एक रिजल्ट मिलना चाहिए ऐसा कुछ भी नहीं मिला है हम इस बार 11-12 यार की खुद की मिट्टी किस लग जाए यह ग्रोंड की जो हालत है वो एकदम से सुधर जाएगी जो हम बच्छपन से सुनते आ रहे हैं कि एक ग्रोंड जो है बन रहा आज बनेगा कल बने हम सुनते बड़े होगे लेकिन अभी तक ग्रोंड नहीं बना तो वस यह है उनसे रिक्वेस्ट है कि प्ली